Hello guys, welcome to Achieve I A S. My name is Ayush Methi. इस वीडियो में हम पच्चीस मार्च दो हज़ार बीस के the Hindu editorial analysis शुरू करेंगे। चलिए, हमारा जो पहला आर्टिकल है वो है डेथ बाय फायरवर्क्स। जिस तरीके से हजार्डस इंडस्ट्रीज़ में, जो कि खास करके आपकी जो फायरवर्क जो इंडस्ट्री है, जो पटाखों की इंडस्ट्री है, उनमें रूल्स का जिस तरीके से वॉयलेशन हो रहा है और उनके वॉयलेशन की वजह से जो ज़िंदगियां जा रही हैं वो काफ़ी ख़तरनाक है। सबसे पहले तो चैलेंजेस काफ़ी ज़्यादा हैं, क्योंकि अगर मैं फायरवर्क इंडस्ट्री की अगर मैं बात करूं तो इस आर्टिकल को मैंने अच्छे से पढ़ा है और मैंने आपको शॉर्ट शॉर्ट में आपको पॉइंट्स बताने वाला हूँ। चैलेंजेस सबसे पहले ये है कि अनसेफ वर्किंग कंडीशंस। इन इंडस्ट्रीज़ में वर्किंग कंडीशन टोटली अनसेफ होती है। कभी भी कभी भी ब्लास्ट हो सकता है, कुछ भी आपको जो है नुकसान हो सकता है, और कुछ भी नुकसान नहीं हुआ तो भी आपको जो इन्वायरमेंट में आप रह रहे हैं, धुआं, जो केमिकल में आप रह रहे हैं, जिन लोगों के साथ आप रह रहे हैं, उनसे आपकी हेल्थ पे बहुत समस्या आ सकती है। दूसरा, improper handling of inflammable raw material. Raw material firework है, पटाखे हैं, तो रॉ मटेरियल भी ऐसा चाहिए जो काफ़ी ज्वलनशील हो, जो काफ़ी ख़तरनाक हो, जो पटाखे जितने ज़्यादा तेज़ फूटेंगे उतने ज़्यादा बिकते हैं। तो फायरवर्क इंडस्ट्री में फिर रॉ मटेरियल भी इतना ख़तरनाक आता है। लेकिन चैलेंज ये है कि इनको हैंडल कैसे कर रहा है, और इनको हैंडल करने के लिए जो वहाँ पे काम करते हैं उनको प्रॉपर सुविधाएं नहीं मिलती, उनको प्रॉपर जो है वहाँ पे गियर नहीं मिलता, मास्क नहीं मिलता, कोई इक्विपमेंट नहीं मिलता। अपनी ज़िंदगी को ख़तरे में डाल के रखते हैं और ना उनकी कोई जो बिज़नेस वाला, जो बिज़नेस ओनर है वो उनकी केयर भी नहीं करता। तो कुछ इस आर्टिकल में बताया गया है, कुछ मैंने अपनी तरफ से जोड़े हैं आपको बताने के लिए कि किस तरीके से यार अगर फायर वर्क पे क्वेश्चन आ जाता है तो आपको मैंने चैलेंजेस बता दिए, आपको करना कैसे है, किस तरीके से आगे हम इनको आगे बढ़ा सकते हैं, क्या सोल्यूशंस है। सोल्यूशंस दो के लिए हैं, एक तो खुद इंडस्ट्री के लिए, दूसरा सरकार के लिए। इंडस्ट्री का सोल्यूशन सबसे पहले तो ये है कि इंडस्ट्री खुद को रेगुलेट करने की कोशिश करें। कैसे जो यहाँ पे लोग फर्जीवाड़े फर्जी जो फैक्ट्री चला रहे हैं उनको रोकने की कोशिश करें, अपने जो एम्प्लॉयज़ हैं उनका ख्याल रखें, अपने जो वर्कर्स हैं उनका ख्याल रखें, उनको अच्छे वेजेस दें, उनकी हेल्थ का ख्याल रखें, इंश्योरेंस भी उनको कराने के लिए बाध्य करें कि वो इंश्योरेंस भी करा लें, और उनको जो है प्रॉपर गाइड करें किस तरीके से रॉ मटेरियल को हैंडल करना है। तो ये कुछ इंडस्ट्री के जो है काम है जो इंडस्ट्री को करना पड़ेगा। सरकार की तरफ से कुछ अलग काम है। सरकार ये है कि सबसे पहले जो फैक्ट्रीज जो बिना लाइसेंस के चल रही है उनको बंद किया जाए, रूल्स और रेगुलेशंस को स्ट्रिक्टली फॉलो करवाया जाए, पनिशमेंट को और हार्श करना चाहिए और स्ट्रिक्टर बनाना चाहिए। फैक्ट्रीज ऐसी जगह ना खुले जहाँ पे आसपास रेसिडेंशियल बिल्डिंग्स हैं, जहाँ पे पूरे एरिया में आग लगने के चांसेस हैं, वहाँ ना हो। साथ में ये चेक भी किया जाए हर फैक्ट्री में जाके इंस्पेक्टर्स के द्वारा कि क्या ये नॉर्म्स और रेगुलेशंस फॉलो कर रहे हैं, क्या इनके पास आग बुझाने के इक्विपमेंट है क्या। अब होता क्या, कई बार जो आग बढ़ जाती है लेकिन उनके पास इक्विपमेंट नहीं होता, उनके पास प्रॉपर जो है फायर एक्सटिंग्विशर नहीं होता, कई आग बढ़ती चली जाती है और कुछ भी नहीं करता। तो ये सब जो है सरकार को करना पड़ेगा। इंडस्ट्री के लिए भी सोल्यूशन मैंने आपको बता दिया। तो ये जो इस आर्टिकल में पूरा मैंने आपको समअप करके बता दिया। Irina Vacancy Indian pandemic response, ये कोविड नाइन्टीन पे, देखो कोविड नाइन्टीन पे ये है, एक बार इसको पढ़ लेते हैं क्योंकि बेसिकली ये बता रहे हैं कि हमारा जो रिस्पॉन्स है उसमें सबसे बड़ी कमियां क्या क्या है। ठीक है, बाकी भी कोविड नाइन्टीन पर आर्टिकल आए हैं उनको हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि वही बातें हैं जो हम रोजाना करते आ रहे हैं। केसेस और डेथ्स बढ़ रही है, चिंतित हैं देशवासी भी, सरकार भी, आप भी, हम भी। तो it is important to remember, ये बहुत ज़रूरी है कि हम ये याद रखें कि कोविड नाइन्टीन के केसेस अस्सी प्रतिशत माइल्ड होते हैं, यानी सीवर नहीं होते, गंभीर नहीं होते। और अगर मैं डेथ रेट की बात बात करूं, जिसको फैटिलिटी रेट भी कहते हैं और मोर्टेलिटी रेट भी कहते हैं, वो तीन से ज़ीरो पॉइंट पच्चीस परसेंट तक है, यानी कि तीन से जो है ज़ीरो पॉइंट पच्चीस परसेंट तक जो है यहाँ पे मृत्यु होती है, जो केवल जवान लोगों की। एल्डरली की बात करूँ तो दस परसेंट तक ये पहुँच सकती है। चाइना के अगर एक्सपीरियंस हम देखें और उस हिसाब से अगर रिसर्च करें, मैथमेटिकल मॉडल हम देखें, इटली का हम देखें, यूनाइटेड स्टेट का हम देखें, तो यहाँ पे कुछ रिपोर्ट आई थी कि इंडियंस को ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट करेगा। और मेरे पास तो ये भी रिपोर्ट आई थी, पता नहीं सच थी कि गलत थी मुझे नहीं पता, लेकिन हज़ारों की संख्या में जो है इकतीस मार्च तक करीब मैं सुन रहा था बीस तीस हज़ार लोगों की संख्या में जो है यहाँ पे इन्फेक्शन फैल जाएगा। अब ये सब चेंज हो सकता है, ये जो सारी रिपोर्ट है, ये सारा डाटा है, ये जो मैथमेटिकल मॉडल है, सब बदल सकता है, सब झूठा साबित हो सकता है अगर हम फिजिकल डिस्टेंसिंग करें और लॉकडाउन मेजर करें। क्योंकि हमने देखा कि चाइना, इटली जैसी wealthier countries, stronger nations Covid nineteen को कंटेन नहीं कर पाए, स्ट्रगल कर रहे हैं कंटेन करने में, क्योंकि चाइना में भी नब्बे हज़ार अस्सी हज़ार केसेस तो हुए ही हैं, अब जाके तो कंट्रोल किया लेकिन अब तक तो हुए ही। तो ये ज़रूरी है समझना कि इंडिया का हेल्थ सिस्टम किस तरीके से कोविड नाइन्टीन को रिस्पॉन्ड करता है। और ये भी समझना पड़ेगा कि क्योंकि ये समझना इसलिए ज़रूरी है, हमें कुछ भी नहीं पता कि ये डिसीज़ कब तक चलेगी।
इंडिया के हेल्थ सिस्टम में कई तरह की वीकनेस है, आइए उन सब पे नज़र डालते हैं। सबसे पहली तो बात है स्टेट टू स्टेट कोऑर्डिनेशन। हम नहीं जानते कि कितना एपिडेमिक ये फैलेगा इंडिया में, क्योंकि कुछ ही लोग हैं, स्मॉल नंबर हैं जो टेस्ट किए गए हैं और जो माइल्ड केसेस हैं उनको तो डिटेक्ट भी नहीं किया। तो इंडिया के जो एफर्ट्स है कोविड नाइन्टीन कंट्रोल करने में, खास करके फिजिकल डिस्टेंसिंग के ज़रिए और आइसोलेशन के ज़रिए, ये सक्सेसफुल होंगे क्या, ये अननोन है, ज़रूरी नहीं है। लेकिन यहाँ पे अगर हम और कंट्रीज़ की जैसे देखें तो हमारे भी यहाँ पे कुछ हॉटस्पॉट होंगे ऐसी, जैसे वुहान है चाइना में, वहाँ पे डिसीज़ आउटब्रेक हुआ था, हॉटस्पॉट था वो हुई प्रोविंस में जो वुहान शहर था। वैसे हमारे भी यहाँ पे हॉटस्पॉट बनने जाएंगे, बन जाएंगे, उन सबको जो है हम हैंडल कर सकते हैं। अच्छा, confirmed COVID nineteen cases Kerala Maharashtra में ज़्यादा हैं क्योंकि वहाँ पे टेस्टिंग भी ज़्यादा है, वहाँ पे हॉटस्पॉट भी बन रहे हैं कुछ शहर कुछ जगह, क्योंकि टेस्टिंग भी ज़्यादा है। तो इस तरीके से हमको जो है रिस्पॉन्स किस तरीके से हो रहा है वो स्टेट के हेल्थ सिस्टम के नज़रिए से देखना चाहिए। दूसरी बात, स्टेट्स जो कोविड नाइन्टीन डिज़ास्टर फेस कर रहे हैं, जिनके पास हॉटस्पॉट बने हुए हैं जहाँ पे कोविड नाइन्टीन बढ़ रहे हैं, वो अपने सारे रिसोर्सेज को लगाते हुए इस आउटब्रेक को इंडिपेंडेंटली मैनेज करना उनको होगा। इंडिपेंडेंटली क्यों? क्योंकि यहाँ पे स्टेट टू स्टेट कोऑर्डिनेशन काफ़ी कम है। अगर state to state, it is unlikely कि वो इंडिपेंडेंटली मैनेज कर सकेगा, करना तो होगा पर कर सकेगा इस पर कोई गारंटी नहीं है। अगर हम कैसे ना कैसे स्टेट टू स्टेट कोऑर्डिनेशन ला दें या विद इन स्टेट कोऑर्डिनेशन ला दें, district wise district wise coordination ला दें, तो इफ़िशिएंटली हम सारे रिसोर्सेज को लगा के, चाहे वो डॉक्टर्स हो, चाहे वो हमारे नर्सेज हो, चाहे हमारे जो इक्विपमेंट जितने भी सप्लाईज हो, सबको जो है हम एक जगह ला के हॉटस्पॉट जो बन रहे हैं, हॉटस्पॉट जहाँ पे सबसे ज़्यादा बीमारियाँ हो रही है, जहाँ पे विदेशी लोग काफ़ी ज़्यादा विजिट करने आए थे, जहाँ से इन्फेक्शन काफ़ी ज़्यादा निकल रहे हैं, वहाँ पे हमें सारे रिसोर्सेज लगा सकते हैं। हॉस्पिटल कैपेसिटी की बात करूँ, डाटा बहुत इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना, हेल्थ के हर क्वेश्चन में मोस्टली ये डाटा आ सकता है, मैं बताऊंगा अभी। हॉस्पिटल और आई सी you bed जो हमारे होते हैं बहुत कम है। डाटा मैं आपको बताता हूँ, लिख लो लिख लो, हेल्थ केयर के हर क्वेश्चन में मोस्टली काम आ जाएगा। एक लाख लोगों पे सत्तर हमारे हॉस्पिटल बेड है, नॉर्मल जो हॉस्पिटल बेड होते हैं, और two point three I C U bed है। कंपैरिजन देखें तो चाइना में चार सौ बीस है, ब्रैकेट में इटली के डाटा है, ब्रैकेट में इटली का डाटा है। चाइना के पास चार सौ बीस है और I C U bed three point six है पर वन लाख पीपल। फिर भी फिर भी ये कंट्रीज़ बीमार पड़ रही हैं और हैंडल नहीं कर पा रही इस पेंडेमिक को, तो हम तो कैसे करेंगे।
अगर रिसेंट स्टडीज़ की आप कैलकुलेशन देखो और पढ़ो तो ये जो बिल्कुल जिस तरीके से डाटा निकल के आ रहा है, कुछ स्टेट्स में जैसे आंध्र प्रदेश की अगर बात करें तो छः वीक के अंदर अंदर आई सी यू भर जाएंगे और हॉस्पिटल बेड आठ वीक के अंदर अंदर भर जाएंगे। ऐसे कुछ ही सप्ताह में स्टेट्स में जो हॉस्पिटल्स की कैपेसिटी आउट पूरी तरीके से जो है ख़त्म होने लग जाएगी। तो इसके लिए हमारी ज़रूरी है कि जब हमको पता है कि आई सी यू छः सप्ताह के अंदर अंदर भर जाएंगे तो हमको स्ट्रेटेजी बनानी चाहिए किस तरीके से हॉस्पिटल और आई सी you capacity बढ़ाए, वेंटिलेटर्स बढ़ाए, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट बढ़ाए हेल्थ वर्कर्स के लिए, क्योंकि क्योंकि दुनिया भर में बीस परसेंट हेल्थ वर्कर्स को इन्फेक्शन हुआ है। चाइना में तो बहुत सारे हेल्थ वर्कर्स की डेथ भी हुई है। हम चाइना में खासकर कि अगर इस तरीके के इक्विपमेंट और मास्क वो अपने हेल्थ प्रोफेशनल्स को देता है जो कि भारत में नहीं है, तो तो काफ़ी खतरनाक स्थिति होगी भारत के लिए। चाइना और इटली की बात करें, दोनों ने हॉस्पिटल्स बहुत रैपिडली कंस्ट्रक्ट करने की कोशिश की और किया भी है इन्होंने। ये काफ़ी डाउटफुल है कि हम ऐसे हॉस्पिटल्स इतनी तेज़ी से कर सकते हैं और कर भी सकते हैं, क्या उनमें हम स्टाफ ला सकते हैं? तो हमको इतने भयानक तरीके से हॉस्पिटल्स तो करना तो इम्पॉसिबल है, लेकिन हम कुछ ऐसी चीज़ें कर सकते हैं, जुगाड़ू जिसको कहते हैं हिंदी में, जो भारत जो फेमस है जिस चीज़ के लिए वो है कि हम करंट हॉस्पिटल की कैपेसिटी बढ़ा सकते हैं। कैसे? हॉस्पिटल ट्रेन्स ला के, जो ट्रेन्स होती है उनमें हॉस्पिटल्स बना सकते हैं जो एक लोकेशन से दूसरी जगह जा सकती है। जो यूनिवर्सिटीज़ हैं हमारी उनको ट्रीटमेंट सेंटर्स में तब्दील कर सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर में जो रिसोर्सेज हैं उनको हम टैप कर सकते हैं, उनको हम उपयोग में ला सकते हैं, उनको हम यूटिलाइज कर सकते हैं। इंडिया का हेल्थ सिस्टम काफ़ी प्राइवेटाइज है और कंट्री की जो हेल्थ केयर कैपेसिटी ये डिपेंड करती है कि हमारे पास ह्यूमन रिसोर्सेज कैसे हैं, जिनमें doctors, nurses, paramedical staff, workers, health workers सब आ गए। हॉस्पिटल बेड्स कितने इंफ्रास्ट्रक्चर में आ गए। Laboratories, diagnostic centres private sector में बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। ये सारे प्राइवेट सेक्टर में जो है बहुत ज़्यादा है और इसकी कैपेसिटी कितनी है वो देश की कैपेसिटी बताता है। तो प्राइवेट सेक्टर हमारा अच्छे से फूला फला हुआ है, उसको हम उपयोग करना पड़ेगा। कुछ राज्य सरकारों ने तो इसको स्टार्ट भी कर दिया कि उन्होंने प्राइवेट लेबोरेटरीज़ को जो है लाइसेंस दे दिया, अलाउ कर दिया कि हाँ अब आप प्राइवेट हॉस्पिटल बेड जो है ये अब से पॉजिटिव पेशेंट्स को ट्रीट करेगा। ज़रूरी है, it is needed, क्योंकि प्राइवेट हॉस्पिटल्स को हम अब प्लानिंग में भी और कोऑर्डिनेशन में भी अगर डाल लें तो वो और भी बेहतर होगा। प्राइवेट हॉस्पिटल्स अगर प्लानिंग भी करे, कोऑर्डिनेटिंग भी करे, क्योंकि देखो मैं हमेशा से कहता हूँ कि प्राइवेट सेक्टर के पास एक्सीलेंट माइंड्स हैं, एक्सपर्टाइज बहुत अच्छी है, तो इनको अगर हम उपयोग में ले सकें तो क्या ही बात, मज़ा आ जाएगा। हेल्थ केयर वर्कर्स जो हैं वो काफ़ी क्रिटिकल रिसोर्स है कोविड नाइन्टीन रिस्पॉन्स के लिए। ये जीवनदाता है हमारे लिए डॉक्टर्स और नर्सेज। अगर ये नहीं होंगे तो कैसे जाने बचेंगी, किसी को नहीं पता। तो इस तरीके से यहाँ पे क्योंकि हेल्थ वर्कर्स बेसिकली जाते हैं, गली गली में जाते हैं, कॉन्टैक्ट ट्रेस करते हैं, जो इन्फेक्ट है उनको पकड़ के लाते हैं। साउथ कोरिया, सिंगापुर में तो एक्सीलेंट इन्होंने काम किया है। इनके हेल्थ वर्कर्स की कैपेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है कि केसेस को लोकेट, टेस्ट और ट्रीट भी कर सकते हैं। हमारे देश में, इंडिया में एक्यूट शॉर्टेज है।
वर्कर्स के। अगर आप ये डाटा भी लिखें तो काफ़ी अच्छा ही होगा। एक दस हज़ार की पॉपुलेशन पे three point four qualified doctors हैं, क्वालिफाइड। ऐसे तो ऐसे तो अनक्वालिफाइड डॉक्टर्स काफ़ी ज़्यादा हैं, लेकिन qualified doctors three point two nurses, midwives दस हज़ार की पॉपुलेशन पे, जबकि चाइना और इटली का डाटा आप देख सकते हो, चाइना में करीब अट्ठारह डॉक्टर है। अब आपको लग रहा होगा कि यार इतना फ़र्क नहीं है थ्री पॉइंट सिक्स और अठारह में, लेकिन आप जब संख्या बड़ी करते जाते हो, दस हज़ार पॉपुलेशन से एक करोड़ दस करोड़ पे देखोगे तो बहुत फ़र्क निकल के आता है। और जो भी हेल्थ केयर्स हमारे वर्क वर्कर्स हमारे पास हैं, जो डॉक्टर्स हैं, वो सारे शहरों में, जो हमारे three point six doctors पर टेन थाउजेंड की पॉपुलेशन है, सारे शहरों में मोस्टली। जो गाँव में कोई आता ही नहीं इलाज करने, गाँव में पैसा का है, तो अर्बन एरियाज़ में है ये। स्टेट्स में अगर मैं बात करूं, ऐसा भी नहीं है कि स्टेट्स में भी जो है हर शहर में ऐसा है। बिहार, केरला, बिहार की मैं बात करूं तो वहाँ पे शहरों में भी काफ़ी कमी है डॉक्टर्स की। आप डाटा देख लो ना, बिहार और केरला का कितना अंतर है। नर्सेज भी काफ़ी इस लड़ाई में आगे बाउंड्री पे रही हैं, फोर फ्रंट पे रही हैं, और इंडिया में भी काफ़ी नर्सेज की कमी है, खास करके इटली और चाइना से। तो इंडिया की हेल्थ केयर वर्क, इंडिया का हेल्थ वर्कफोर्स कैसी होगी, ये कोविड नाइन्टीन रिस्पॉन्स को अफेक्ट करेगा, स्पेशली रूरल इंडिया में और ऐसे स्टेट्स में जहाँ पे हेल्थ वर्कर्स की काफ़ी कमी है। तो हेल्थ, अब ऐसा तो नहीं है कि हम हेल्थ वर्कर्स को एक दो महीने के अंदर बढ़ा दें, कोई कोर्स ऐसा होता नहीं है, लाइसेंसिंग हर किसी को दे नहीं सकते, हर किसी को अलाउ नहीं कर सकते। तो हम क्या कर सकते हैं, जो ऑलरेडी हेल्थ केयर वर्कर्स हैं जो क्वालिफाइड नहीं है टेस्ट करने में, उनको ला सकते हैं। भाई टास्क शिफ्ट कर सकते हैं ना, आयुर्वेदा, योगा, नेचुरोपैथी, यूनानी, Siddha, homeopathy, doctor, nurses, paramedical staff, कितने डॉक्टर्स गाँव में जो हैं, इन सबको मिलकर हम ला सकते हैं। जो लोग इसमें इंगेज नहीं है, जो ऑलरेडी जो इसमें जो कोई और जगह काम करते हैं, जैसे हमारे होम्योपैथी के डॉक्टर्स हो गए, उनको हम ला सकते हैं, उनको हम जो है उस एरिया में भेज सकते हैं जहाँ पे डॉक्टर्स की काफ़ी कमी है, हेल्थ वर्कर्स की काफ़ी कमी है। तो क्योंकि हॉस्पिटल को आप शिफ्ट नहीं कर सकते, वेंटिलेटर्स को शिफ्ट करने में दिक्कत आएगी, हॉस्पिटल बेड्स को शिफ्ट करने में दिक्कत आएगी, लेकिन ह्यूमन रिसोर्सेज काफ़ी आसानी से शिफ्ट हो सकता है, डॉक्टर नर्सेज आसानी से कहीं पर पहुँचाया जा सकता है। तो प्राइमरी केयर प्रोवाइडर्स अगर आप देखें, जैसे कि medical officer, nurses, midwives, parapharmacist, और कई बार तो अगर ज़्यादा जरूरत पड़ी तो आप सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट को भी जो है ला सकते हैं। कुछ होते हैं जैसे रूरल मेडिकल प्रैक्टिशनर्स जो कि रजिस्टर्ड नहीं होते लेकिन रूरल मेडिकल प्रैक्टिशनर्स होते हैं, उनको भी आप जो है कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स के लिए ला सकते हैं। अब आप बोलोगे इससे हेल्थ में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, देखो ट्रीटमेंट के लिए उनको अलाउ नहीं करना, लेकिन ऐसे तो कर सकते हैं कि फर्स्ट कॉन्टैक्ट इनके साथ हो जाए। मतलब ज़रूरी नहीं है कि कोई भी पेशेंट अगर पॉजिटिव आता है तो उसको शहर में ही लेकर जाए, जो वहाँ पे होम्योपैथी का या फिर कोई आर ये जो रूरल मेडिकल प्रैक्टिशनर अवेलेबल है या हेल्थ सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट है या रूरल मेडिकल प्रैक्टिशनर है, उनके साथ उनको जोड़ा जाए, उनके साथ उनको कॉन्टैक्ट में लिया जाए। और इनके लिए जो प्रैक्टिशनर्स ने मैंने बताया अभी तक, इनको गाइडेंस हमको देनी पड़ेगी, इनको हमको इंगेज करना पड़ेगा, इनको डायरेक्शन देनी पड़ेगी कोविड नाइन्टीन किस तरीके से फैलता है और किस तरीके से आपको इलाज करना है, क्योंकि इतना नहीं जानते होंगे, इतनी एक्सपर्टाइज है नहीं, इतनी एक्सपर्टाइज होते तो गाँव में काम ही क्यों करते हैं, तो ज़रूरी है ना। तो इस वजह से कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग के लिए ज़रूरी है कि अब ये साउथ कोरिया सिंगापुर में भी हुआ है ऐसा, तो private primary health care providers को यहाँ पे पेशेंट्स की तरफ लाना चाहिए अर्ली स्टेजेस में, या फिर जो माइल्ड फॉर्म से डिसीजेस के, सीवियर डिसीज को शहरों में जाना चाहिए और एक्सपर्टाइज जो डॉक्टर्स है, जो एक्सपर्ट डॉक्टर्स हैं उनके पास जाना चाहिए। लेकिन प्राइमरी जो केयर प्रोवाइडर्स हैं, nurses, paramedical staff, pharmacist, social health activist, सबको जो है यहाँ पे स्टार्टिंग में अर्ली स्टेज पे रोल प्ले करना चाहिए। और इससे क्या होगा कि ट्रीटमेंट्स काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएंगे ना, हमको हेल्थ वर्कर्स की आगे क्रिएट करने की ज़्यादा जरूरत पड़ेगी। हॉस्पिटल्स के लिए भी मैंने आपको संविधान बताया कि टेन हॉस्पिटल्स क्रिएट कर सकते हैं, प्राइवेट सेक्टर को एंगेज कर सकते हैं। It is not a easy task to accomplish, easy task नहीं है। कोविड नाइन्टीन रिस्पॉन्स की स्ट्रेटीज हमको चाहिए, प्राइवेट हेल्थ केयर को हमको एंगेज करना पड़ेगा, प्राइमरी हेल्थ केयर को हमको लाना पड़ेगा। साथ ही साथ देखो हेल्थ वर्कर सेफ्टी की भी हमको चिंता करनी पड़ेगी, क्योंकि अगर आप देखें चाइना में तीन हज़ार से ज़्यादा हेल्थ वर्कर्स का इन्फेक्शन हुआ है, बारह बाईस तो यहाँ पे डेथ हो गई। इटली में भी बीस परसेंट हेल्थ केयर वर्कर्स को काफ़ी ज़्यादा इन्फेक्शन हुआ है। भारत में तो प्रोटेक्टिव गियर, प्रोटेक्टिव मास्क की भारी कमी है, ठीक है। तो हम ये कोशिश करें कि हेल्थ सिस्टम जो है हमारा वो इन चीज़ों पर ध्यान दें और जो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं उनकी भी सुरक्षा हम करें। अच्छा, एक इशू सामने ये आ रहा था कि जो लोग हैं, जो डॉक्टर्स हैं, उनको जो घरों में नहीं आने दे रहे, जो वहाँ पे जो मकान मालिक है जिनके किराए में डॉक्टर रहते थे उनको नहीं आने दे रहे, क्योंकि मकान मालिक को अब डर लग रहा है कि ये पेशेंट का इलाज करके आए होंगे, इसकी वजह से ये इन्फेक्शन इनको भी होगा और ये हमको फैलाएंगे। तो यहाँ पे दिल्ली सरकार ने और ख़ासकर कि यहाँ पे कुछ जगह सरकारों ने बोला कि इस तरीके से काम नहीं होना चाहिए, डॉक्टर्स के साथ इस तरीके से भेदभाव नहीं होना चाहिए। जो आदमी अपनी जान खेल के इलाज कर रहा है आपके बच्चों की, और आप उसको जो है घर में आने नहीं दे रहे हैं। कुछ डॉक्टर्स को तो यहाँ पे निकाल दिया घर से, वो रोड पे लगेज लेके खड़े हैं, मैंने ऐसी स्टोरी सुनी थी। तो इतना बदतमीज और इतना अगर लालची इंसान हो गया है तो मुझे मुझे नहीं लगता कि कोविड नाइन्टीन से हम इस तरीके से लड़ पाएंगे। हमको अपनी जिम्मेदारी भी निभानी होगी, अपनी हमको खुद के लिए नहीं लड़ना। आप घर में बैठे रहेंगे आपको कुछ नहीं होगा, लेकिन आपको जो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, जो आपके गरीब लोग हैं, जो पुअर जो पीपल है, जो इस चीज़ से जूझ रहे होंगे, जिनको काफ़ी ज़्यादा वल्नरेबिलिटी है, उनके लिए भी काम ना करनी पड़ेगी। ये बात है कि राइट्स अफेक्टेड एरियाज़ में किस तरीके से जो है हेल्थ केयर उनको नहीं मिल पा रही है आज के टाइम पे, वो डर रहे हैं हेल्थ केयर से, काफ़ी ज़्यादा वो डरे हुए हैं क्योंकि उनको भरोसा नहीं है सरकार पे। यहाँ पे the race to find a cure for COVID nineteen, इसमें बात हो रही है कि कोविड नाइन्टीन के लिए किस तरीके से वैक्सीन डेवलप करी जा रही है। करीब चालीस वैक्सीन जो है लाइन में बनी हुई है, लेकिन वैक्सीन डेवलप करने में हमको पूरा एक वैक्सीन को अच्छी तरीके से ट्राई करने में एक साल लग जाएगा। ऐसे तो ट्रायल स्टार्ट हो गए, फर्स्ट फेज स्टार्ट हो गया ट्रायल का, लेकिन यहाँ पे किस तरीके से एक ऐसी वैक्सीन आए जिसका कोई साइड इफेक्ट भी ना हो, अच्छी भी हो और अफेक्टिव भी हो, इसको एक साल लग जाएगा। क्योंकि हम जो है वैक्सीन्स का डायरेक्ट ह्यूमन पे ट्राई कर रहे हैं कोविड नाइन्टीन के, एनिमल्स को बीच में नहीं ला रहे।
तो सेफ्टी इश्यूज़ ज़रूरी हैं, सेफ्टी इश्यूज़ को हमको करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि वैक्सीन हर जगह ट्राई कर दी और कोरोना वायरस तो ख़त्म हो गया, लेकिन कोई और डिसीज़ चालू हो गई। और वैक्सीन इस तरीके की हो कि एक बार अगर चले गए कोविड नाइन्टीन तो दोबारा आने के चांसेस ना हो, है ना। Services at our door stop, इसमें बात हो रही है। देखो हेल्थ जो डिलीवरी वर्कर, जो यहाँ पे डिलीवरी वर्कर्स हैं आपके, जो आपके ये अमेजोन, फ्लिपकार्ट और ये जो हो गए, तो हेल्थ वर्कर्स को तो आप काफ़ी तवज्जो दे रहे हो, डिलीवरी वर्कर्स को जो है इतना यहाँ पे आप तवज्जो नहीं दे रहे, क्योंकि डिलीवरी वर्कर्स के साथ खिलवाड़ बहुत ज़्यादा हो रही है। जो कंपनीज़ हैं बड़ी बड़ी ई कॉमर्स कंपनीज़, ये इनको छुट्टियाँ नहीं दे रही डिलीवरी वर्कर्स को, क्योंकि डिलीवरी का अब जो है ज़्यादा उपयोग होगा, क्योंकि बाहर तो कोई जा नहीं सकता। लेकिन डिलीवरी वर्कर्स को प्रोटेक्टिव मास्क, इक्विपमेंट, गियर नहीं दिया जा रहा। ये इनको ज़बरदस्ती पुश किया जा रहा है कि डिलीवरी करें, जबकि नहीं जाना चाहते हैं। और इससे यही नहीं बल्कि पब्लिक भी खतरे में आ जाती है। ऐसे तो कंपनियां कह रही है कि हमने हाइजीन की पूरी व्यवस्था कर रखी है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। क्योंकि डिलीवरी वर्कर्स अगर आप देखें तो चाइना और इटली में इन्होंने इतना अच्छा रोल प्ले किया है कि इन्होंने जो है दीदी जैसे कुछ प्लेटफॉर्म्स हैं, दीदी जैसे कुछ सोशल मीडिया कुछ ऐप हैं, डिलीवरी प्लेटफॉर्म्स हैं, घर घर में जा जा के जो है डिलीवरी हो रही है हर चीज़ की। भारत में डिलीवरी वर्कर्स की समस्या को दूर करना चाहिए हमको, और उनका भी हमको ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि अलग से इनको ना कोई वेज दे रहे हैं, ना इनको कोई छुट्टी मिल रही है, ना इनका जो है कंपनियों के द्वारा ख्याल रखा जा रहा है। ठीक है, तो ये भी ज़रूरी है। Covid nineteen and cities anatomy, इसमें बात हो रही है कि कोविड नाइन्टीन ने आ, किस तरीके से पूरी दुनिया को बदल के रख दिया। जो बड़े बड़े शहर है, वॉशिंगटन डी सी जैसे, उनको भी बदल के रख दिया। ट्रंप ने बहुत हल्के में लिया था। यू एस ए में ट्रंप ने कहा था कि फॉरेन वायरस है, कुछ नहीं होगा। बहुत कैजुअलिटी ने इन्होंने लिया, बहुत कैजुअल में लिया वे में, खास रिस्पॉन्स इन्होंने नहीं दिखाया, और इसकी कीमत इनको भुगतनी पड़ रही है। और वही कीमत हमको नहीं भुगतनी पड़े, इसलिए कल मोदी जी ने आके हम सबसे प्रार्थना की थी कि हम घरों में रहें। क्योंकि मैंने कई बार ये वीडियोस भी देखी और कई देखा भी कि वॉशिंगटन डी सी में लोग परेशान हैं, वहाँ के हेल्थ केयर सिस्टम पे उनको भरोसा उठ गया। और जिस तरीके से केसेस बढ़ रहे हैं, जिस तरीके से केसेस की बढ़ोतरी हुई यू एस ए में, उस तरीके से देखा जा रहा है कि वहाँ का जो हेल्थ जो सिस्टम है, हेल्थ केयर जो सिस्टम है, वो भी अब तंग आ चुका है इन केसेस से। और हाल ही में भी देखा गया कि अब जो है बिजनेसेस को खोलने की भी प्लानिंग चल रही है यू एस ए में कि बिजनेसेस ज़्यादा बंद जो है नहीं कर सकते। तो गाइज़ ये थी हमारी वीडियो। इन सब से हमको सीखना पड़ेगा, ठीक है, इन सब से हमको सारी नॉलेज लेके हमारे जो मेंस में उनमें डालनी पड़ेगी, ठीक है। Thanks for watching. जय हिंद, गॉड ब्लेस you all.